साथियों सरकार ही नहीं अगर कोई सामान्य संसा या संगठन किसी के इलाज में किसी की पढ़ाई में या दूसरे काम के लिए कोई मदद करना चाहता है तो हो कैश के बजाए यी रुपी दे पाएगा इससे सुनिश्चित होगा कि उसके द्वारा दिया गया धन उसी काम में लगा है जिसके लिए वो राशी दी गई है अभी शुरुवाती चरण में ये योजना देश के हिल्ट सेक्टर से जुड़े बेनिफीट्स पर लागू की जा रही है मान लिजिए कोई और्गनाज़ेशन सेवा भाव से सरकार भारत सरकार के दवारा जो मुप्त वैक्सिन दी जा रही है उसका लाब लेना नहीं चाहता है लेकिन जो प्रावेट अस्पतालों में जहां कुछ कीमत दे करके वैक्सिन चल रही है उसमें देना बेजना चाहता है अगर वो सो गरीबों को वैक्सिन लगवाने के उसकी इच्छा है तो वो उन सो गरीबों को यी रूपी वाउचर दे सकता है यी रूपी वाउचर ये सुनिश्च करेगा कि उसका इस्तेमाल वैक्सिन लगवाने में हो किसी और काम में नहीं समय के साथ इसमें और भी चीजें जुड़ती चली जाएगी जैसे कोई किसी के इलाज पर खर्च करना चाहता है कोई टीबी के मरीश को सही दवाओं और भोजन के लिए आर्थिक मदद देना चाहता है या फिर बच्चों को गर्बवती महलाओं को भोजन और परियावरण से जुरी दूसरी सुविधाय पहुचाना चाहता है तो इ रूपी उनके लिए बहुत मददगार साबित होगा यानि इ रूपी एक तरह से परसन के साथ साथ परपज स्पेसिपिक भी है जिस मकसद से कोई मदद या कोई बेनिफिट दिया जा रहा है वो उसी के लिए प्रयोग होगा ये इ रूपी सुनिश्चित करने वाला है कोई अब अगर चाहेगा कि वो वृद्धास्रम में 20 नए बेड लगवाना चाहता है तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा कोई किसी छेत्र में 50 गरीबों के लिए भोजन की व्यवस्ता करना चाहता है तो इ रूपी वावचर उसकी मदद करेगा अगर कोई गौशाला में चारे की व्यवस्ता करना चाहता है तो ई रूपी वावचर उसकी भी मदद करेगा। इसे अबर अगर राष्ट्रिय परिक्ष में देखें तो अगर सरकार द्वारा किताबों के लिए पैसा भेजा गया है तो ई रूपी ये सुनिश्चित करेगा कि किताबे ही खरीदी जाएं। अगर यूनिफॉर्म के लिए पैसा भेजा है तो उससे यूनिफॉर्म ही खरीदी जाएं। अगर सब्सिडाइज खाद के लिए मदद की है तो वो खाद खरीदने के लिए ही काम आएं। गर्वबदी महलाओं के लिए दिये गए कैश्व से सिर्फ पोशक अहार ही खरीदा जा सके। यानि पैसा देने के बाद हम उसका जो इस्तमाल चाहते हैं ए रूपी वावचर उसे सिद्ध करेगा।